3 ठीक है तो question number 3 क्या बोर रहा है तिहां से सुनो 4 each of the following points write the quadrant in which it lies जो point given है वो बताना है कि ये point कहां लाई कर रहा है किस quadrant में लाई करना X or Y का value नहीं पूछ रहा है quadrant पूछ रहा है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे graph बनाएंगे योग्या horizontal line और यो यह horizontal line है और यह vertical line है ठीक है तो तो point कहां कहां है पहले तो हम इसको बना लेंगे ठीक है तो सबसे पहला point है minus 6 और 3 का तो सब plot कर देते number तो यह हो जागा origin यह हो जागा 1 2 सबसे हाइस number कितना X का 8 X का है 7 5 अच्छा 11 है ठीक है 1 2 3 4 5 6 7 8 कुछ और बड़ा लेंगे इसको 8 9 10 11 और पुछ लंबा कर लो और यहां लिख लो 12 ठीक है उससी तरह सबसे हाइस कितना है 8 ठीक है तो यहां पर 8 ले लिख हम अच्छा यह minus का है न तो minus का 1 minus का 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 minus 9 ठीक है y का सबसे highest point है 8 ठीक है तो 8 तक ले लेंगे इसको 1 2 3 4 5 6 7 8 और फो लंबा ले लो यहां जागा 9 और यह हो जागा इस तरह से ठीक है और माइनस का भी ले लेंगे माइनस का 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 हाँ सब माइनस में है माइनस 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 minus 9 ठीक है अब दो अपलोट कर रहा है सबसे पहला point है 1 ठीक है 1 point का जो coordinate है minus 6 और 3 का है तो दोखो x पर कितना है minus 6 और यहां जागा यह है ने x पर कतना चलना origin से minus 6 y पर कितना चलना है 3 तो y पर 3 चलो यह आजागा point यहां पर ठीक है यह point यहां रहेगा इस point का नाम है 1 ठीक है उससी पहले तो point को plot कर लेंगे ठीक है उससी तरह से second point है second point यह है minus 5 और minus 3 का तो x पर कितना है तो x पर हम लोग कितना चलेंगे minus 5 और y पर कितना चलना है तो minus 3 चलना है तो यहां से इस तरह से और यह आजागा यहां पर रहे ना इस point का नाम है 2 ठीक है उससी तरह से है third 1 2 3 और इसका coordinate है 11 और 6 का ठीक है तो x पर कितना चलना है 11 यहां पर और y पर कितना चलना है y पर है 6 है ना तो 6 दखो यहां पर है 5 और यहां जागा कुछ यहां पर यहां जागा यह पॉइंट है ना एक पॉइंट का नाम देते हैं 3 ठीक है 4th point है 4th point है 1 और minus 4 का तो x पर कितना है 1 और y पर minus 4 यह point यहां जागा और यह point का नाम देते हैं 4 ठीक है उसी तरह से है 5th point और 5th point given है 4 और minus 1 का तो x पर कितना है 4 और y पर minus 1 यह point यहां जागा कुछ है ना यह point है 5th point समझे मारा 6th point है 4 अच्छा 5th point है minus 7 और minus 4 यह 6th point है ना यह कितना है 6th यह हो गया 6th और 5th point कितना है minus 7 और minus 4 का ठीक है तो x पर कितना चलना है यहां और y पर कुछ यहां पर आएगा यह हो जागा 5th point वह 6th point था और यह 5th point है इसी तरह सिसका 7th point है और 7th point का coordinate जो given है वह है minus 3 और 8 का तो x पर कितना है minus 3 और y पर 8 तो यह आ जाएगा यहां पर इस point में यह हो जागा 7th point ठीक है इसी तरह सिसका 8 point given है और इसका coordinate given है 3 और minus 8 का ठीक है तो x पर कितना है 3 और y पर minus 8 यह यहां बनेगा न यह हो जागा 8 point ठीक है अब question होता है कि कौन सा point किस quadrant पे है ठीक है सबसे पहला point नमबर वन किस quadrant में है तो यह first quadrant है यह second quadrant है यह third quadrant है यह fourth quadrant है ठीक है तो first quadrant कहां पर a first point कहां पर है तो यहां लिखेंगे second quadrant ठीक है ठीक है अब second point कहां पर है minus five or minus three second third quadrant में है यहां लिखेंगे third quadrant पूरा लिखना तुम लोग ठीक है उसी तरह से third point कहां पर है first quadrant पर बोलो first quadrant में है न हाँ third point है first quadrant पर यह सुनगा रहा है न फ़ेस्ट कौडरेंट है और यह third point यहां पर ती first quadrant हो गया यह second हो गया यह third और यह fourth ठीक उसी तरह से fourth जो coordinate है fourth quadrant में fourth quadrant में यहां लिखेंगे fourth quadrant ठीक है और जो fifth point है वो कहां पर है third quadrant में third quadrant लिखेंगे और sixth point कहां पर है fourth quadrant में यह सुनगा रहा ना sixth point कहां पर है fourth quadrant में ठीक सेवंध कहां पर है इसमें है seventh quadrant में है seventh point जो है second quadrant ठीक है eight point कहां पर है fourth quadrant में है eight point चलो इसको हम लोग लिखेंगे fourth quadrant इसका यह answer हो जागा इस तरह सुजागा question number three number four क्या है बढ़िया से पहले समझ लो write the axis on which the given point lies क्या लिखना है point जो है कहां पर लाई कर रहा किस axis पर लाई कर रहा है तो सबसे पहले तो हम लोग इसका क्या बना लेंगे graph है ना इसको हम लोग क्या बोलते हैं Cartesian plane है ना अर जो इस में हम लोग system में उसकरते हो Cartesian system ठीक है तो यह हो जाएगा origin यह one two three four five ठीक है फिर से यह जागा minus one minus two minus three minus four minus five minus six ठीक है ठीक उसी तरह से माइनेस का one minus two minus three minus four minus five ठीक है और यह है एक्स देसेक्स फिसरा कोर्शन में लिखना बोल गये तैंग और यह किस का है और यह एक्सेक्स है ना और यह क्या होगा y axis ठीक है यहां लिख लो 1 2 3 4 5 सब पॉइंट को हम लोग क्या करेंगा प्लॉट कर लेंगे पहले ठीक है तो सबसे पहला पॉइंट जो गिवेन है वो है 2 0 का क्या है 2 0 एक्सपर 2 वाइपर चलना ही नहीं 0 मिन्स किया वाइपर नहीं चलना तो यह पॉइंट हो गया फॉस्ट पॉइंट लिख लिए हैं सेकेंट पॉइंट है 0 और माइनस 5 ठीक है एक्स पर कितना 0 मतलब चलना ही नहीं है और वाइपर कितना माइनस 2 इसेकेंट पॉइंट ठीक है उसी तरह से इसका थर्ड पॉइंट जाख लो third point given है minus 4 और 0 का ठीक है तो x पर कितना है minus 4 और y पर तो चलना ही नहीं है 0 है तो यह हो जागा मेरा third point ठीक है अब देखो fourth point fourth point किया है 0 और minus 1 का है ना तो देखो x पर कितना है 0 यहीं रहना है और y पर minus 1 यह point यहाँ जागा और यह point किया है और अच्छा सबसे पहले जो इसमें बताना है कि जो point लाई कर रहा है वो कहाँ लाई कर रहा है ठीक है तो ध्यान देना यह first point जो लाई कर रहा है यह कहाँ लाई कर रहा है on the x axis यहाँ पर लिख लेंगे हम लोग answer में x axis ठीक है उसी तरह से second point जो लाई कर रहा है second point कहाँ है यहाँ y dash में लाई कर रहा है यानि y axis पर लाई कर रहा है तो इसको हम लोग दो तरह सांसर दे सकते हैं यह तो y axis लिख लो बात बराबर है यह ज़्यादा detail लिखना है तो y dash axis ठीक है उसी तरह से third point है x dash axis पर यह तो इसको लिख लो as axis पर यह पर x dash axis पर है ना असान है बिच में और लगा लो और इसको इस तरह से ब्यांसर देंगे तो मेरा गलत नहीं होगा है तो x dash axis और minus में है तो x dash axis होगा है ना उसी तरह से यह fourth point है यह कहाँ लाई कर रहा है y dash में इसको इस तरह से लिख सकते हैं y axis और y dash axis और y dash axis बहुत असान है question number four question five में which of the following points lie on the x axis कोन इसा point है जो x axis पर लाई करेगा तो द्यान देना अभी तो आसानी से बनाएंगे ना तो सबसे पहले क्या करेंगे गराब बनाएंगे पहला काम क्या रहेगा हम लोगका गराब बनाना ठीक है इससे क्या होगा फाइदा हम लोगको कि तुरंट पता चिल जागा कौन सा point कहां पर लाई कर रहा तो अम लोगको क्या find करना है कि कोन इससा point है जो x axis पर ही लाई कर रहा चाहे वो x dash पर लाई करें चाहे वो x axis मन्दध एक्स पोजिटिव साइड लाई करें तो एक्स एक्स होगा वो तो देखो पहला point जो given है a क्या given है और इसका coordinate है 0 और 8 का तुरसर से पहले हम काटिज सेंप्लें में सबको ना point out point out कर देते है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ठीक है इसर भी हम लोग कर लेंगे minus 1 minus 2 minus 3 4 minus 5 minus 7 ठीक है हम एक ट्रिक्स भी बता देंगे तुरंट प्रता चल जागा 1 2 3 4 5 6 7 यह y axis है और यह x axis है ध्यान दो दर और यह x dash axis है जब हम बताएं तो ध्यान बोड पर रहना चाहिए minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 ठीक है ध्यान देना पहला point क्या है 0 और 8 तो x का value केतना और y का value 8 तो यहाँ पर 8 ले लेते हम लोग ठीक है तो यहाँ सी यह point कहां जागा यहाँ यह x axis पर लाई करता है नहीं नहीं ठीक यह x axis पर लाई नहीं करता है ठीक है बी point ध्यान देना बहुत important चीज़ है दूसरा point है 4 और 0 का ठीक है तो x पर कतना चलना है 4 और y पर जे चलना ही नहीं है यह कहां लाई कर रहा भी point x axis पर तो ध्यान देना क्या trick से इसमें अच्छा यह लाई कर रहा है x axis पर ठीक है ध्यान दो जहां y का value 0 रहे वह always x axis पर लाई करेगा गौर करकर देखो जहां y का value 0 रहे तो जहां y का value नजर आए 0 वहां लिक दो x axis पर लाई कर रहा पुछागा y axis पर को लाई करता है तो जहां x का value 0 रहे वह y पर लाई करेगा है प्रेट्रिक्स तो यह नोलेज रहेगा तब तो competition में लोग दाड़ा दाड़ा टिक मार के आएंगे है ना तो देखो बी पोंट हो गया सी पोंट देखो जीरो और माइनस 3 वाई का वेलू किया एक्स का वेलू किया जीरो वाई का वेलू माइनस 3 तो देखो जीरो है दो जीरो है और यह माइनस 3 यहाँ आगिया यह एक्स किस पर लाई करेगा नहीं अधो तुन्हों अपने आप आप अंसर देगी ठीक है D का, D point है, और यह minus 6, और 0, कहाँ लाई करेगा, है न, 0, और यह minus 6, यह कुणसा point है, D, यह कहाँ लाई करेगा, X, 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 P, लाई करेगा, यह वला, समझे मारा, ठेक, ठेक, उसी तरह से कहाँ पॉइंट है, E, यह कहाँ लाई करेगा, 2 और 1, 1st quadrant में लाई करेगा, दोना positive है, यह 2 और यह 1, यह point जो है, E है, अर समझे मारा, डिजिट देखके हम बता सकते हैं, कि कौन सा quadrant में लाई भी करेगा, न, quadrant भी बता सकते हैं, आराम से, देख कर ही, ठेक, तो यह first quadrant में लाई कर रहा है, X, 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 P, लाई नहीं कर रहा है, तो यह तो X, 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 पर लाई करने का था, तो यह point और यह point, जहां पर Y का भेलू क्या है, 0, वही X, X, पर लाई कर रहा है, उसी तरह से F point है, F point का भेलू है, minus 2, और minus 1, यह कहां लाई करेगा, 3rd quadrant में न, तो minus 2, X पर, और Y पर कितना है, minus 1, यह point यहां लाई करेगा, यह कौन सा point है, 3rd quadrant पर लाई करेगा, डिजित देखा, पता चल रहा है, ठेक, उसी तरह से है, G point, यह point है, minus 1, और 0 का, कहां लाई करेगा, 3rd quadrant पर एक्स एक्सेस पर लाई करेगा, Y का वेलू कितना है, और X का वेलू कितना है, देखो तो पहले, कहां पड़ा, हड़ बढ़ाना नहीं है, कहीं पर भी तुरंट आंसर नहीं देना, अभी तैयारी कर रही है तुम लोग, तो थोड़ा slow motion में चलो, जब competition में बैठेग तब देखा जाएगा, अभी समझने का चीज है ना, पर देख लो कैसा coordinate है, X पर minus 1 है, Y पर नहीं है, यहने X पर ही रहेगा point, है ना, तो कहां लाई करेगा, X एक्सेस पर, तो यह point X एक्सेस पर लाई करेगा, उसी तरह से है, H point, और इसका coordinate है 0 और minus 2 का, यहने X पर नहीं चलना है, और Y पर कितना चलना है, minus 2, तो यह कहां लाई करेगा, Y एक्सेस पर, तो यह एक्सेस पर नहीं करेगा, तो यह एक्सेस पर लाई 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 करेगा, तो यह एक्सेस पर में आएगा यह तो एदम बच्चावला चीज है है ना जो नर्सरी केजी में पढ़ता न उसको भी सम्झा देंगे तो भी समझ जाएगा ठीक है तो यह हो जागा कोश्चन नमबर फाइब प्लोट दपॉइंट ए भी सी ठीक है तीनों को कोडिनट गिवेन है तीनों पॉइंट को प्लोट करना है Cartision plane में तीनों को line बना लेना है जो figure बनेगा उसका area निकाला है बता दिया figure triangle का बनेगा तो देखते हैं सबसे पहले हम लोग kye draw करेंगे Cartision plane तो इस तरह से हम लोग draw कर लएंगे सबसे पहले हम लोग origin इसको O से rows and net करते हैं या 0 से ठीक है and निकालना है तो सब्सक्राइब इसको बना लो 1 2 3 4 5 ठीक है इधर क्या हो जागा दोड़ता लंबा कर देते हैं यह माइनस 5 और इस एक्सिस को बोलते हैं एक्स एक्सिस ठीक है और यह हो जागा वाई डैस एक्सिस बढ़िया से लेखना इसकेल से लाइन खिचना ग्राफ में कभी भी यह से मत खिच लेना हां नहीं तो गलत हो जागा तो य कभेलो लिखलो 1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है और यहाँ एरो बनाना जरूर ठीक है लाइन है ना लाइन के दुनों साइड एरो होता है हां ना जो माइनस 1, 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5, माइनस 6, माइनस 7 ठीक है अब 3 पॉइंट गिवेन है A B C तीनों point का क्या given है? coordinate तो पहला point जो A है उसका coordinate है 2 और 5 का second point है उसका coordinate given है minus 2 और 2 का और third point जो C है उसका point given है फॉर 2 का तो point को पहले plot कर लेते है तो चलो A point का coordinate क्या है 2, 5 A point का क्या coordinate है 2 और 5 तो X पर कितना 2, 2 चल लिए Y पर कितना 5 चल ला है इस तरह साएगा और ये आकर 2 मिल लाएगा तो ये point जो आया है, ये point है A ठीक है, second point किया है minus 2 और 2 का B तो X पर कितना और Y पर कितना 2, यहाँ जागा और ये point किया गल लाएगा B second point किया 4 और 2 का C, तो X पर कितना 4 Y पर कितना 2, यहाँ जागा ठीक, यह होगी है C point अब तीनों point को बोल रहा है कि जोड लो, कैसे जोड लें तो देखो A, B, B, C और A, C तो यहाँ से A से, यहाँ गिया A, B ठीक है, और यह B, C और यह A, C क्या बन गिया इसको हम लोग क्या करेंगे थोड़ा से इसको color कर लेते हैं इससे क्या होगा क्यों को पता चलेगा कि यह triangle है, इच्छा सा है ना, triangle बन गिया अब इसका निकालना है area कैसे निकलेगा तो हम लोग area का formula जानते है area of triangle A, B, C equal to half into base into white यह तो जानते हैं अब देखो, यह half तो as it is base क्या होगा, तो base देखो इस minus two point से कहा तक है four तक है तो count करो, कितना unit है तो one unit two unit three, four, five और six ऐसे किये तो यहां से count कर लो, यहां से लेके four है और यहां से लेके two है यह नहीं कि minus में तो उसको less कर देना less मत करना, ठीक है तो देखो, क्योंकि distance जो है minus में नहीं होता है तो बेस किया आओ जागा six unit के लिए रहा है height height दोखो, यह two पर है ना और यह कहा पर है four पर, तो दोखो, one unit और two unit है ना, अच्छा, height यहां से नहीं देखेंगा height कहां से देखेंगे यहां से देखेंगे, यहां से देखेंगे three unit है ना, दोखो two से start करो तो एक unit होगा दूसरा unit और यह तिसरा unit यहां से भेज़ कर रहा है ना यह height होगा है ना तो ठीक है, किन्दा unit होगया three unit clear है अब यह two से three time में three का multiply three से nine unit square area निकाले हैं तो nine unit square सब्सक्राइब कैसे बनाए हूँ ठीक ही पूछना है नहीं यह होगया question number six seven three vertex of rectangle एक rectangle है उसका तीन vertex दिया हुआ given तो a vertex क्या है a point three और one rectangle क्या है a, b, c, d यह rectangle है जिसका a vertex हो है उसका coordinate कितना है three one का और b vertex है उसका जो coordinate given है वो है minus three और one ठीक है और c vertex जो है उसका coordinate है minus three और three का और d vertex given नहीं है इसको बताना है कि यह कितना है और जो rectangle बनके तयार होगा उसका area निकालना है ठीक है असान है तो सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले हम लोग एक cut रसे ब्लेंड ड्रो करेंगे तो दखो यह और यहां से यहां तर ठीक है तो हईस्ट क्या है त्री त्री अच्छा तो कम लेना तो दखो यह point होगिया origin यह हो जागा 1 2 3 4 यह कहलाएगा X X ठीक है यह क्या कहलाएगा Y X X X डिस X Mark आगी तुम लोगागो यह माइनस का 1 माइनस का 2 माइनस का 3 माइनस का 4 ठीक है यहां से माइनस का 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4 ठीक है इसी तरा से यहां लेलो 1 2 3 यह कौन सा एक्सिस है Y-axis और यह कौन सा एक्सिस है Y-axis ठीक है तीन पोईट को पहले plot कर लो सबसे पहला पोईट ए यह वर्टेक्स है इस वर्टेक्स का क्या है कोडिनेट 3 और 1 यहांनी X पर 3 और Y पर 1 यहांगा इस पोईट पर यह कौन सा है ठीक है ठीक है यह पॉइंट मिलेगे हम लोग को भर्टेक्स बी देखो मैनेस त्री और वन का तो एक्स पर कितना मैनेस त्री और वाई पर वन यहाँ जागा यह बी हो जागा है ना ठीक सि का मैनेस त्री ओर थ्री कितना मैनेस त्री आया जागा है कि यह कौन सा पोइंट है यह सी पोइंट यह बताओ डी पोइंट कहा होना चाहिए इस तरह से रिटेंगल बनाना है ना तो तो रेटेंगल का एक खास बात होता है अच्छा वाइपर 3 है तो यह उपर चला जागा है ना तो चलो कोई बात नहीं है हम माइनस 3 रीट कर लिए थे ठीक है तो यह आ जागा 3 पर यहाँ पर आ जागा यहाँ पर है ना इस पॉइंट में आ जागा है ना यह हो जागा सी पॉइंट मेरा किलियर है ठीक तो दोगो ए भी एक टेंगल का प्रोपर्टी होता है उसका अपोजिट साइड से वाला जो होता है लेंद्ध इकवल होता तो दोखो यह लेंद्ध होगा इकवल इसके ठीक तो इसको हम लोग मिला लेंगे इस तरह से आथ एपॉइ यह डी पॉइंट हो जागा मेरा मेरा अब बता डी पॉइंट का कोडुनेट क्या होगा तो एकवस पर थ्री इसफर दीलिख लेते हैं एक्सपर 3 और वाइपर भी 3 ठीक है यह रेक्टेंगल बनके त्यार हो गया अब इसका निकानना है एरिया तो एरिया आफ रेक्टेंगल ए, बी, सी, डी क्या होता बिटा लेंथ इन्टू ब्रेथ यह तो होता है लेंथ कितना है दोगो मैनेस 3 से 3 तक मतलब यहां से यहां 3 वहां से वहां 3 6, 6 क्या, यूनीट, सेंटिमीटर तो नहीं है, मीटर भी नहीं है, क्या है, इन्टू, ब्रेथ, कितना है, 1, 2, टू इनिट है न बटा, तो दोगो यहां से एक उनिट, यहां से दो इनिट, तो टू इनिट, ठीक है, 6 इन्टू 2, 12, यूनीट, स्क्वाइर, यही इसका आंस होगा, तो कोडिनेट पता चला, किसे निकालना है, हम लोग एक प्रोफर्टी पढ़ करा है, रेक्टिंगल में, इसका पोजिट साइस, लेंद क्या होता है, इकोल, यानि जो यह लेंद का होगा, वही लेंद का होगा, तो एक कोडिनेट दिया हो था, बी गिवन था, सी गि लिए, अब देखो, इसका कोडिनेट निकलना बहुत असान है, एक पर कितना है, थ्री, आवाई पर कितना है, थ्री, तो एक सर्वाई का भर्यों थ्री थ्री होगा, है ना, इस तरह सिसका एरिया भी निकालनेंगे हम लोग, तो यहोग यह कुशन नंबर सेवाई,